यू पी बोर्ड के लगभग बावन लाख से ज्यादा परीक्षार्थियों का आज इंतजार खत्म होने वाला है।
जी हाँ, तो दसवीं और बारहवीं के जो भी परीक्षार्थी हैं उनके लिए बहुत ही बड़ी घोषणा निकलकर सामने आ रही। हमारे जो बोर्ड के सचिव हैं इन्होंने अभी अभी एक हाई लेवल मीटिंग की है, जिसके माध्यम से काफी सारे बड़े ऐलान दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं को लेकर किए जा रहे हैं। ठीक है, सबसे पहले हम आपको बता दें कि जो रिजल्ट की डेट है वो कंफर्म हो चुकी है। ठीक है, बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के सामने आ रही है कि रिजल्ट की डेट कंफर्म हो चुकी है। तो कब आएगा बोर्ड परीक्षाओं का रिजल्ट, सब कुछ बताएंगे। इससे पहले आप अपने राज्य का नाम और अपने जिले का नाम कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, हम आपको रिजल्ट की डेट भी बता के जाएंगे। ठीक है, इससे पहले हम आपको बता दें कि बोर्ड परीक्षा में इस बार पचास लाख छात्र छात्राओं ने आवेदन किया था, जिसमें चार लाख परीक्षार्थियों ने अपना एग्जाम छोड़ दिया था। ठीक है, बाकी छात्र छात्राएं जो परीक्षा दिए हैं, पहले हम बात कर ले कि कॉपियां किस टाइप से चेक हो रही है, ऐसा क्या छात्र छात्राएं अपनी कॉपी पे लिख रहे हैं जिससे उनको टॉप बनाया जा रहा है। ठीक है, टॉपर ने क्या लिखा है, ठीक है, तो सब कुछ बताएंगे, एक एक चीज आपको बताते चलेंगे। सबसे पहले हम आपको बता दें कि जिन भी परीक्षार्थियों ने अपनी कॉपी पे पैसे लगाए और कॉपी खाली छोड़ दी उनके नंबर काट दिए जाएंगे। ठीक है, और बहुत ही ज्यादा जो बच्चे ने काट पीट की है उनके भी नंबर काटे जाएंगे। ठीक है, और जिन भी परीक्षार्थियों ने, ठीक है, जिन भी परीक्षार्थियों को अगर एक दो क्वेश्चन नहीं आते थे, बाकी क्वेश्चन आ रहे थे, ठीक है, तो उन्होंने अपनी कॉपी पे लिखा है और बना बना के लिखा है, अगर पूरी कॉपी भरी है, ठीक है, इस टाइप से एकदम साफ सुथरा बिना काट पीट किए हुए लिखा है तो उनको टॉपर बनाया जाएगा। चूंकि क्या हो रहा है, बोर्ड एग्जाम आपके खत्म हो चुके हैं, ठीक है, अब कॉपी चेक हो रही है और लगभग लगभग एक से डेढ़ हफ्ते बाद आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। ठीक है, तो इससे पहले कॉपी बहुत ही जल्दी जल्दी चेक होंगी। अगर आपने रिलेटेड लिखा है बिना काट पीट किए हुए, बहुत ही गंदा ना लगे इस टाइप से लिखा है, देख सकते हैं आप ये कितना गंदा लग रहा था। अगर आपने साफ सुथरा लिखा है, जैसे एक क्वेश्चन लिखने का उत्तर देने का ढंग होता है, तो इस टाइप से आपने लिखा है तो आपको फुल में फुल मार्क्स गारंटी के साथ दिए जाएंगे। ठीक है, और जिन भी परीक्षार्थियों ने जिन भी परीक्षार्थियों ने अपनी कॉपी खाली छोड़ दी है, उसमें लिखा नहीं है और पैसे लगा दिए, तो इस टाइप से आपको नंबर नहीं मिलेंगे। ठीक है, इस टाइप से नंबर काट दिए जाएंगे। और अगर आपने साफ सुथरा ढंग से बेहतर ढंग से लिखा है तो आपको टॉपर बनाया जाएगा। क्योंकि होता क्या है, जब भी कोई क्वेश्चन आता है, अगर आपने आपको क्वेश्चन नहीं आता है, आप ट्रिक के साथ बना बना के लिखिए, और अगर नहीं आता तो उससे रिलेटेड लिखिए। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन को छोड़िए मत। अगर आपने क्वेश्चन छोड़ दिया तो आपके नंबर आपको भाई टीचर देगा कहां से, जब कॉपी ही नहीं लिखी होगी तो नंबर देने का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। ठीक है, उस एग्जामिनर के पास इतना टाइम ही नहीं होता, आठ से दस रुपए प्रति कॉपी के मिलते हैं। ठीक है, अगर आपने पूरा लिखा है तो आपको नंबर देगा, नहीं तो नंबर काट देगा। ठीक है, रिजल्ट की डेट जब भी घोषित होगी हम आपको अपने वीडियोस के माध्यम से प्रोवाइड करते रहेंगे। Thank you.